गोलियों से घायल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बरसाई गोलियां पता चला है कि पुश्पा गंबे रूप से जखमी हुआ है शेशाचलम की जंगलों में पुश्पा को ढूणने के लिए पुलिस ने एक स्पेशल यूनिट डिपलॉई की है भावरा पेट की पहाड़ीों पर पुलिस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्पत शोर्ट पर मिले आठ गोलियों के निशान पुलिस के हाथों मुश्पा की हत्या की अफवाओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तुर और तिरुपती के कई लागों में दंगे शुरू है और आप अबी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं किक इस तरह पुश्पा की समझ काजारों की तादा तरह अठी कवंक पिरिदिर आहें आठ गोलिया लगी है किसी भी इंसान का पछ्पाना नामुम्किन है पुलिस है, पुलिस की पुश्पा को मारने की एकसाज इसकी है यहार पुश्पा इस तारा कमाता था पन्तुमाला महतिया का पुश्पान उन पैसों का violation मेरे बेटी का हारड ओप्रेशन होँ उसका पुश्पा नहीं दिया बगधाई अब यह ठीक हे डेटी के शदी पुश्पा नहीं करआई पुष्पा नहीं हमारे लिए घर बनता है अरे वो आमगरीबों को खाना खिला था पुष्पा खिलागो पुष्पा खिलागो एक महीने के बाद भी दंगे जारी हैं कई इलाकों में अभी भी सेक्शन 144 लागू है कुछ लोगों का मानना है कि पुष्पा अब जिन्दा नहीं है अफवा ये भी है कि वो जैपैन, मलेशिया या चाइना में कहीं हो सकता है पुष्पा की बॉड़ी छुपा कर क्या पुलिस हमें गुम्रा कर रही है आखिर पुष्पा है कहां जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्विलेंस कामरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हीं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है पुष्पाक कोच रही हुआ पुष्पास एंदाना अबूल पुष्पाका पुष्पास झाल झाल